स्लेट पेंस रखाना नहीं छोड़ोगे तो आप अपनी मौथ को बुलावा दे रहे हो असलामों अलिकूम अवर्यवन, आज में शेयर करने वाली हो स्लेट पेंस रखाना कैसे छोड़े, इसके लट लग चुकी हो तो क्या करे जिसे slate pencil खाने की आदत हो जाती है उन्हें slate pencil खाना छोड़ना बहुत मुश्किल लगता है ये सच है लेकिन कुछ हद तक आप अपने मन से ये इरादा कर लोगे कि इसे नहीं खाना है ये health के लिए slow poison की तरह काम करता है इसे खाने से मेरी जान भी जा सकती है तो ऐसे में slate pencil क्यों खाऊं और अपने से अपनी मौत का बुलावा क्यों दूँ आप अच्छे से इरादा कर लोगे तो आप बिल्कुल भी नहीं खाऊगे slate pencil आपको खाने का मन भी नहीं करेगा आप अपने से slate pencil खाना छोड़ सकते हो लेकिन बात यहीं पर आके रुख जाती है कि हमने तो बहुत कोशिश की है लेकिन हमें तो slate pencil खाने की craving हो रही है तो अब क्या करें और इसे खाना कैसे छोड़े हमने जितनी भी कोशिश की है वो सब नाकाम हो चुकी है आप सबको तो पता ही है slate pencil खाने का YouTube पर trend चल रहा है जैसे के slate pencil eating, slate pencil crunch videos, slate pencil challenges इस तरह के बहुत सारे channels है जो के slate pencil खाने के लिए और बड़ावा दे रहे हैं लेकिन गैस कुछ views के लिए इस तरह के videos बनाना किसी के left के साथ केलना ये अच्छी बात नहीं है इसे नहीं खाना चाहिए जिसे इस चीज के आदत लग चुकी है वो बार-बार यही वीडियो देखने लगेंगे तो इसे खाना कभी नहीं छोड़ सकते हो आप लेहाजा आप कभी ना देखे तभी जाकर आप स्लेट मेंसिल खाना छोड़ सकते हो जब भी आपको स्लेट मेंसिल खाने का मन करें तो आप अपने मैंड को डैवर्ट करें आप स्लेट मेंसिल मत खाइए उसकी जगा आप ड्रैफ फूर्ट काईए जैसे के वालनर्स होते हैं उसे होता है आप walnuts खाने लगोंगे तो आपको health benefits भी मिलेंगे उसके साथ साथ आप slate pencil खाना भी छोड़ सकते हो बड़ी आसानी से जब भी आपको slate pencil की craving होगी तब आप अपने मैंड को busy रखे यानि कि आपको जो काम पसंद हो वो काम करने लगे जैसे कि कुछ लोग को study करना पसंद होता है जिसको जो आदत होती है और जिसको जो चीज हद से ज्यादा पसंद हो वो काम आप करने लगे तब आपका मैंड डैवर्ड हो जाएगा और बार बार आपको मैंड ये signal कभी नहीं देगा कि आपको slate pencil खाना है इस तरह से आप करोगे तो slate pencil से आप दूर रह सक self control करना बहुत जरूरी होता है जब तक आप self control नहीं करोगे तब तक slate pencil खाना नहीं छोड़ सकते हो slate pencil खाने के लिए कोई उकसाए या फिर आपका मन करें आज एक खालूंगी कलसे में slate pencil खाना बन कर दूंगी आप इस तरह से सोचकर slate pencil खालोगे तो आज एक खाओगे कल दो खाओगे इसी तरह से आपको लट लग जाएगी आप चाहकर भी इस चीज से दूर नहीं हो पाओगे इसी लिए आज से अभी से आप इरादा कर लीजेगा के मुझे ये चीज नहीं खाना है ज्यादा से ज्यादा fruits खाईए उसके साथ साथ पानी ज्यादा पीना होगा आप को तब ही आपको इस चीज की क्रेविंग कम हो जाएगी स्लेट पेंसिल खाने की क्रेविंग आयरन की कमी से होती है इसलिए जो आयरन बढ़ा सके उस तरह के juices लेना होगा बिट रूट अनार इस तरह के ज्यादा से ज्यादा आप juices लोगे तब आयरन बढ़ जाएगा उसके सासाथ आपको इस तरह की craving नहीं होगी जैसे ही आपके body में फोन बढ़ जाएगा आपको slate pencil खाने का मन नहीं करेगा अगर आपको कोई उकसाए तब भी आपको खाने का मन नहीं करेगा slate pencil के side effects बहुत होते हैं already मैंने video upload किया है आप देख सकते हो slate pencil के side effects आप जान लोगे तो आप कभी slate pencil नहीं खाओगे आप अपने से इस चीज से दूर रह सकते हो आपने सब कुछ श्रय कर लिया है उसके बहुत भी आप slate pencil खाना नहीं छोड़ पा रहे हो आप डॉक्टर से consult करें आपकी जो भी problem है वो डॉक्टर को बताए डॉक्टर iron calcium इस तरह के medicines देंगे आपको कुछ दिन उसे लेना होगा उसके बाद आपको जो भी slate pencil खाने की craving हो वो खतम हो जाएगी आगे से आप कभी slate pencil नहीं खाऊगे इस तरह से आप कीजिए आप अगर self control नहीं कर पाऊगे तो बहतर है कि आप डॉक्टर से consult करें लेकिन आप अपने से कोई medicines ना ले और आपको slate pencil किसी भी हाल नहीं खाना चाहिए अगर आपको मेरा video informative लगा हो तो मे और न्यू वीडियो के साथ मिलूंगी तब तक के लिए अल्ला आफीज